Hello everyone, welcome to my channel code story with Mike. तो आज अपने मैथ्स के प्लेलिस्ट का वीडियो नंबर 19 करने जा रहे हैं, ठीक है। और आज का GFG POTD है 6 जैन 2024 का। देखो अच्छा क्वेश्चन है, बट इम्प्लीमेंटेशन काफ़ी ईजी है। जो आपसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है ना, एज इट इज़ उसका कोड लिख दो। लेकिन एक दो चीज़ मैथमेटिकल आपको जो पता होनी चाहिए वो मैं आपको बताऊंगा, और कोड खुद ब खुद आप कर लोगे, I am pretty sure. तो देखते हैं क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है। तो क्वेश्चन कहता है कि एक Techfest आने वाला है, उसमें हर पार्टिसिपेंट को एक टिकट मिलेगा और उसके टिकट में एक यूनिक नंबर लिखा होगा। और जो ऑर्गेनाइजर्स हैं उन लोगों ने डिसाइड किया है कि the prize points to everyone who has a ticket ID between A and B. मतलब आपको दो नंबर है, जिन लोगों का टिकट जो नंबर होगा वो अगर ए से है ना, जो भी नंबर है ticket number less than equal to B, मतलब ए से बीच के बी के बीच में अगर उसका टिकट नंबर है तो उसको पॉइंट्स मिलेगा। जिन लोगों का भी टिकट नंबर इन दोनों के बीच में फॉल करे, है ना, ए और बी इंक्लूसिव है, ए और बी भी हो सकता है, ठीक है। मतलब या तो 9 हो, या तो 10 हो, या तो 11 हो, या तो 12 हो, तो उन लोगों को पॉइंट्स मिलेंगे जिनके जिनके टिकट में ये नंबर्स होंगे, ठीक है। The point, और कितने पॉइंट मिलेंगे वो देखते हैं। The points given to the participant with ticket number X will be the sum of the powers of the prime factor of X. मतलब कहना क्या चाह रहा है कि मान लेते हैं मेरा जो टिकट नंबर था उसमें उसमें जो नंबर था ना एक्स था, ऑब्वियस है वो ए से बी के बीच में ही होगा, ठीक है। तो पता मुझे पॉइंट कितना मिलेगा, एक्स का prime factor जितना है ना, एक्स का prime factor जितना है उसके पावर क्या क्या है उनका सम। फॉर एग्जाम्पल मान लेते हैं मेरा जो एक्स था वो 12 था, ठीक है। तो 12 का prime factors क्या क्या है, 2 इंटू 2 इंटू 3, ऐसे लिख सकते हो ना, या तो या तो इसको ऐसे भी तो लिख सकते हो, 2 का पावर 2 इंटू 3 का पावर 1। 2 एक प्राइम नंबर है, 3 एक प्राइम नंबर है। तो आपने एक्चुअली में क्या लिखा, याद करो बचपन में सीखा होगा प्राइम फैक्टराइजेशन। आपने क्या किया, इस टिकट नंबर का प्राइम फैक्टराइजेशन कर दिया और सबका पावर लिख रहे हो हर एक प्राइम नंबर का। देखो यहाँ पर 2 का पावर क्या है, 2 है, 3 का पावर क्या है, 1 है, है ना। तो 2 प्लस 1 कितना हुआ, पावर को ऐड कर दो, पावर 2 है, पावर 1 है, 3 आ गया, तो मुझे 3 पॉइंट्स मिलेंगे। यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। तो पॉइंट क्या होंगे वो तो पता चल गया, और यहाँ पर समझाया जो मैंने अभी आपको समझाया ना वही चीज़ यहाँ पर समझाया है, ठीक है। तो वो क्या पता है क्या बोल रहा है कि ए से बी आपको एक नंबर दिया होगा, आपको बस टोटल नंबर ऑफ पॉइंट्स निकालने हैं उन उन लोगों के जिनके नंबर जो है ना ए से बी के बीच में आएंगे, ठीक है। मतलब आपको जिस इंसान के टिकट नंबर 9 होगा उसका कितना पॉइंट बनेगा, जिसका 10 होगा उसका कितना पॉइंट बनेगा, जिसका 11 होगा उसका, जिसका 12 होगा उसका कितना पॉइंट बनेगा। तो सारे पॉइंट्स को सम करके बताना है आपको, ठीक है। तो अगर मैं देखूं 9 को मैं लिख सकता हूँ ना 3 का पावर 2, ठीक है, और 9 के बाद 10 आता है, 10 को लिख सकता हूँ 2 का पावर 1 इंटू 5 का पावर 1, 11 को लिख सकता हूँ 11 का पावर 1, ठीक है, और 12 को लिख सकता हूँ टू का पावर टू इंटू थ्री का पावर वन। तो देखते हैं जिसके पास नाइन आया होगा उसको कितने पॉइंट्स मिलेंगे। यहाँ मैं पॉइंट्स लिख देता हूँ, पावर जितना है उसको प्लस करके लिख दो। पावर दो मिला इसको, इसका पावर वन है, इसका भी पावर वन है, वन प्लस वन दो, इसका पावर सिर्फ वन है, इसका पावर है दो प्लस एक तीन, है ना। तो दो दो चार एक पाँच एक तीन आठ, दो दो चार पाँच तीन आठ, टोटल एट है। एट पॉइंट्स मिलेंगे टोटल उन लोगों के जिनके पॉइंट्स ए से बी के बीच में है, ठीक है। तो इसका आउटपुट जो होगा ना वो एट होगा, है ना। काफ़ी सिंपल रिक्वायरमेंट है, ठीक है। बस आपको आ, करना क्या है कि ए से बी के जितने नंबर्स हैं, मतलब एक बार नाइन, एक बार टेन, एक बार इलेवन, एक बार ट्वेल्व, ठीक है। नाइन का निकाल लो कितने पॉइंट्स आएंगे, ठीक है। और कैसे पॉइंट्स निकालना था, नाइन का prime factor लिख के उनके जो जो पावर्स आ रहे हैं उस पावर को जस्ट सम करना है। वो किया जाएगा, देखेंगे कैसे करेंगे, बट पॉइंट्स कैलकुलेट करना है। इसका पॉइंट्स, इसका पॉइंट्स, इसका पॉइंट्स, पॉइंट्स कलेक्ट कर लिया, सबको ऐड कर दो, that's it. सबके पॉइंट्स को बस ऐड करना है। अब बात आती है कि पॉइंट्स जो कैलकुलेट करना है ना उस पर डिटेल पे आते हैं, है ना। जो हमें पॉइंट्स निकालना है हर एक नंबर का, नाइन का, टेन का, इलेवन का, ट्वेल्व का, वो पॉइंट्स कैसे निकालना है, है ना, उस पर आते हैं डिटेल पे कि कैसे निकालेंगे। तो पॉइंट्स का लॉजिक अभी समझते हैं कि पॉइंट्स कैसे निकाल रहे थे, याद है? मतलब कोई भी नंबर ले लो, जैसे नाइन का या टेन का, इलेवन का, मैं ट्वेल्व का ले लेता हूँ, है ना। मान लेते हैं मेरा नंबर जो है वो ट्वेल्व है, उसका मुझे पॉइंट्स निकालना है कि किसी के पास यूनिक नंबर जो है अगर ट्वेल्व आएगा तो कितने पॉइंट्स मिलेंगे, ठीक है। तो मैंने आपको बोला था ना कि ट्वेल्व का बस हमें कुछ नहीं करना, प्राइम फैक्टराइजेशन कर देना है। तो टू का पावर टू इंटू थ्री का पावर वन, उसके तो उसके बाद क्या करेंगे, जो पावर है टू और वन उसको सम कर देना है, two plus one that is three. But ये करने में भी कैसे करेंगे वो भी तो देखना है ना, वही मैं समझाना चाह रहा हूँ आपको। तो सब उससे पहले एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट जो आपको ऑलरेडी पता होगा, जैसे मान लेते हैं बारह है, ठीक है। तो एक बात बताओ, बारह को का कौन कौन सा prime factor है? एक तो दो है, क्यों? दो बारह को डिवाइड कर सकता है, कैसे? टू इंटू सिक्स बारह होता है, बहुत बढ़िया। आ, ये तो दो हो गया। तीन है क्या? हाँ तीन भी है, क्यों? थ्री इंटू फोर बारह होता है। फोर देखते हैं, फोर है क्या? हाँ फोर इंटू थ्री बारह होता है। फाइव है क्या? नहीं। सिक्स है क्या? यस, सिक्स इंटू टू बारह होता है। सेवन है? नहीं। एट है? नहीं। नाइन है? नहीं। टेन है? नहीं। इलेवन भी नहीं है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया। ट्वेल्व तो है ही, ट्वेल्व तो खुद को डिवाइड कर ही सकता है, है ना। तो जो जो नहीं है उसको हटा देते हैं, है ना। टेन नाइन एट हट गया, सेवन हट गया, फाइव हट गया, इतने ही है। लेकिन इसमें एक चीज़ नोटिस करो ना, कुछ चीज़ें रिपीट होने लगेंगी एक समय के बाद। देखो टू क्रॉस सिक्स है, सिक्स क्रॉस टू है, थ्री क्रॉस फोर है, फोर क्रॉस थ्री, दोनों तो सेम ही है, है ना, दोनों तो सेम है, ठीक है। तो एक चीज़ ध्यान दो, ट्वेल्व का prime factor यहाँ पर कौन कौन है? Prime factor है दो, क्योंकि टू क्या है, टू एक प्राइम नंबर है। थ्री भी प्राइम फैक्टर हो गया, मतलब फैक्टर मतलब कि वो बारह को डिवाइड तो कर पा रहा है लेकिन वो प्राइम नंबर भी है। क्या फोर प्राइम नंबर है? नो। क्या सिक्स प्राइम नंबर है? नो। ठीक है, तो हमें प्राइम फैक्टराइजेशन चाहिए ना, प्राइम फैक्टर चाहिए। तो टू प्राइम फैक्टर था और थ्री प्राइम फैक्टर था, ठीक है। और बारह का अगर प्राइम फैक्टराइजेशन करोगे तो देखो तो कैसे लिखते थे, याद है? टू का पावर टू इंटू थ्री का पावर वन। ओके, यहाँ तक क्लियर है? तो ये कैसे निकालोगे पावर? प्राइम फैक्टर तो पता चल गया, बट हमें पावर भी निकालना है ना, ठीक है। तो पावर भी निकालना बहुत सिंपल है। बारह है ना, बारह दो से तो डिवाइड हो ही सकता है, है ना। तो बारह को दो से डिवाइड किया, कितना आया? छः, यानी कि टू का पावर वन से डिवाइड कर दिया हमने। क्या अभी भी टू से डिवाइड हो सकता है? यस, हो सकता है। सिक्स बाई टू आ गया थ्री, तो यानी कि मैंने टू का पावर टू से डिवाइड कर दिया। क्यों? क्योंकि देखो एक बार दो से डिवाइड किया, एक बार और दो से डिवाइड किया, तो देखो टू का पावर टू से डिवाइड कर दिया अब तक हमने, तो पावर दो हो गया यहाँ पर, दो बार डिवाइड करना कर, कर पाए हम दो से। उसके बाद देखते हैं क्या फिर से टू से डिवाइड हो सकता है? नहीं, थ्री कहाँ है टू से डिविजिबल? नहीं है, तो थ्री से चेक करेंगे। अ, जो भी नंबर बचा हुआ है इसको थ्री से डिवाइड करते हैं। थ्री से डिविजिबल है? यस, थ्री से डिविजिबल है, तो थ्री का पावर कितना आया? वन से डिवाइड कर दिया, आंसर आ गया। अब वन बन चुका है, अब तो कुछ डिवाइड ही नहीं कर सकते ना, है ना। अब तो वन आ गया ना, अब तो खत्म हो गया नंबर हमारा। तो देखो एक बार, दो बार टू से डिवाइड किया और एक बार तीन से डिवाइड किया, दो प्लस वन, है ना। पावर का सम निकल गया आराम से। तो हमें कुछ नहीं करना है, हमारा जो नंबर होगा ना ट्वेल्व, उसको उससे प्राइम फैक्टर से बस डिवाइड करना है। जैसे और प्राइम फैक्टर ऑब्वियस है दो से ही स्टार्ट होता है, है ना। वन एक प्राइम, वन प्राइम नंबर नहीं है, वन को प्राइम नंबर में काउंट नहीं करता है, टू से ही स्टार्ट करेंगे ना, ऑब्वियस सी बात है। तो प्राइम नंबर सबसे छोटा प्राइम नंबर टू है, तो बारह को सबसे पहले टू से ट्राई करेंगे कि बारह जो है टू से डिविजिबल है, यस है, तो बारह बाई दो छः आ गया। क्या अभी भी टू से डिविजिबल है? यस, अब तीन आ गया। अभी भी टू से डिविजिबल है? नहीं, अभी नहीं है टू से डिविजिबल, बट लेकिन टू से हमने कितनी बार डिवाइड किया? दो बार डिवाइड किया, तो दो लिख दिया, पावर का सम है, दो का पावर दो से डिवाइड किया ना, तो पावर है दो, ठीक है, यहाँ लिख देता हूँ, पावर का सम निकाल रहा हूँ मैं यहाँ पर। उसके बाद थ्री है, तो थ्री क्या टू से डिविजिबल है? नहीं, तो टू का अब तो टू से चेक नहीं कर सकते, अब थ्री से चेक करेंगे। थ्री क्या थ्री से डिविजिबल है? यस, वन आ गया, वन आ गया तो खत्म हो गया। कितने बार डिवाइड किया? थ्री का पावर वन से डिवाइड किया, तो पावर क्या था? वन, आंसर आ गया तीन, है ना, तीन पॉइंट मिलेंगे मुझे, पावर का सम तीन आया, ठीक है। तो अभी देखो एक और जरूरी चीज आपको बताता हूँ कि इसको आप चेक कैसे करोगे, मतलब कोड में कैसे लिखोगे इसको। अभी मैंने बताया ना कि टू से स्टार्ट करेंगे डिवाइड करना, for int I is equal to two से डिवाइड करना स्टार्ट करूंगा, I less than equal to जो भी नंबर है, बारह है ना, तो बारह को मैंने टू से डिवाइड करना स्टार्ट किया था, उसके बाद थ्री पर गए, उसके बाद फोर से डिवाइड करेंगे, फाइव से डिवाइड करेंगे, सिक्स से डिवाइड करेंगे, सेवन से डिवाइड करेंगे एंड सो ऑन, सबसे डिवाइड करते चलेंगे, ठीक है। लास्ट में ट्वेल्व तक जाएंगे, आई प्लस प्लस, ठीक है। अब एक चीज़ ध्यान दो, आ, फिर इसके बाद मैंने क्या बोला आपको, अभी वेट करना, अभी एक और इम्प्रूवमेंट अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ यहाँ पर। अभी जो समझाया पहले उसका कोड लिख रहा हूँ। नंबर मेरा क्या था, बारह था ना, ठीक है, बारह में नंबर है और एक एक करके मैं सबसे डिवाइड करने की कोशिश करूंगा। पहले देखता हूँ I is equal to two से, टू एक prime factor prime number है ना, I is equal to two से कितनी बार डिवाइड हो सकता है ये, ठीक है। तो मैं डिवाइड करने की कोशिश करूंगा कब तक, जब तक ये जो नंबर है, है ना, कब तक, जब तक आई से डिविजिबल हो जाए ये, जब तक, जब तक आई से डिविजिबल है तब तक डिवाइड करते चलो। देख रहे हो, जैसे टू से डिविजिबल है तो करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, ये रहा, ये रहा, करते जा रहे थे जब तक डिविजिबिलिटी ना हो, तो करते जा रहे हैं। क्या करेंगे यहाँ पर और कितनी बार डिवाइड कर रहे हैं वो यहाँ पर मैं ऐड करता चलूंगा। Power sum is equal to zero, क्या ये डिविजिबल है? यस, तो डिवाइड कर देते हैं, यानी कि num is equal to num by I, divide करते चलो, ओके, और पावर सम में ऐड करते चलो कि कितनी बार डिवाइड कर पा रहे हो। पावर सम प्लस प्लस कर दिया, यहाँ तक क्लियर है? ठीक है, अब यहाँ तक तो समझ में आ गया। तो यहाँ पर लास्ट में हम क्या करेंगे, जैसे ये फॉर लूप खत्म हो जाएगा, है ना, तो लास्ट में रिटर्न कर देंगे कि पावर सम कितना आया था, रिटर्न पावर सम। यहाँ तक क्लियर है? अब एक चीज़ यहाँ और ध्यान दो, एक बार रन करके देरी देख ही लेते हैं। यहाँ स्टार्टिंग में बारह था, तो बारह डिविजिबल, क्या बारह मॉड्यूलो टू, आई की वैल्यू टू है अभी, जीरो है, यस, तो बारह is equal to बारह बाई दो। अब नम मेरा क्या हो गया, पहले बारह था ना, बारह बाई दो कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। तो अब नम मेरा छः बन चुका है, ठीक है। तो टू का पावर वन से डिवाइड किया तो पावर सम प्लस प्लस कर दिया, तो पावर सम की वैल्यू वन हो गई है, ठीक है। अब अभी वाइल लूप चल ही रहा है, क्या सिक्स डिवाइडेबल बाई टू है? यस, तो सिक्स बाई टू किया, कितना आ गया, थ्री, है ना। तो अब मेरा नंबर जो है वो थ्री हो चुका है। एक बार और सम डिवाइजेबल, डिविजिबल किया हमने, तो इसको प्लस प्लस किया तो दो हो गया, ठीक है। क्या अभी भी थ्री डिविजिबल बाई टू है, थ्री मॉड्यूलो टू जीरो है क्या? नहीं, है ना। तो ये वाइल लूप ब्रेक कर जाएगा, ठीक है, वाइल लूप ब्रेक कर गया, ठीक है। पावर सम हमने दो कर दिया। उसके बाद थ्री से ट्राई करेंगे। याद करो नम की वैल्यू मेरी तीन हो चुकी है ना डिवाइड होते होते। अब आई की वैल्यू जब थ्री होगी तो चेक करेंगे, नम याद है क्या, नम मेरा सिक्स हो गया था ना, नहीं थ्री हो गया था डिवाइड होते होते। क्या थ्री मॉड्यूलो थ्री जीरो है? यस, तो num is equal to num by I, यानी कि थ्री बाई थ्री, है ना। थ्री बाई थ्री कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। पावर सम मैंने प्लस प्लस किया तो पावर सम की वैल्यू क्या हो गई, इस बार तीन हो गई। स्टार्टिंग में दो हुआ था और अभी एक प्लस वन हुआ तो तीन हो गया। अब देखो वन हो गया ना ये, क्या नम मेरा वन हो चुका है, क्या वन मॉड्यूलो थ्री जीरो है? नहीं, ब्रेक हो जाएगा ये। यहाँ तक क्लियर है? ठीक है। अब एक चीज़ ध्यान दो, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है।
और आपको पता होना चाहिए ऑलरेडी इस, इसके बारे में, और मोस्ट प्रॉब्ली कॉलेज में आपको पढ़ाया भी गया होगा। ये देख रहे हो, टू से डिवाइड कर रहे हैं, फिर टू से के बाद थ्री से डिवाइड कर रहे हैं, फिर फोर से डिवाइड कर रहे हैं, एंड फाइव से एंड सो ऑन। बट आपको prime factors चाहिए, है ना। तो पता है prime factor कहाँ तक मिल सकता है आपको किसी भी नंबर का? ये जो बारह है ना, बारह का स्क्वायर रूट निकाल दो, ठीक है, आपको उतना ही तक prime factor मिलेगा, उसके आगे आपको prime factor नहीं मिलेगा, ठीक है। अगर आप यहाँ पर देखोगे, यानी कि मैं क्या बोल रहा हूँ कि स्क्वायर रूट ऑफ बारह तक जाओ, नम बारह था ना, तो यहाँ पर नम लिख देता हूँ, ठीक है। स्क्वायर रूट ऑफ बारह तक ही आपको prime factor मिल पाएगा, उसके बाद नहीं मिल पाएगा। आपको रीजन दिखाता हूँ। जैसे बारह का prime factor क्या क्या था याद है? टू इंटू सिक्स तो टू था, थ्री इंटू फोर थ्री भी था prime factor. उसके बाद देखो रिपीट हो रहा है, फोर इंटू थ्री, ये prime factor नहीं है। उसके बाद सिक्स इंटू टू, ये भी prime factor नहीं है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है? तो बारह का अगर स्क्वायर रूट निकालोगे तो अप्रॉक्सीमेटली थ्री पॉइंट समथिंग आता है, तो स्क्वायर रूट तक ही आपको prime factor मिल पाएगा, ठीक है। तो देखो दो से लेकर अप्रॉक्सीमेटली थ्री तक आएगा ये, तो देखो तीन तक गए, है ना। इसी तरह अगर अठारह, अगर अठारह का स्क्वायर रूट निकालोगे तो अप्रॉक्सीमेटली चार आता है। तो देखते हैं अठारह का स्क्वायर prime factor क्या क्या है। क्या दो अठारह को डिवाइड कर सकता है? यस, टू नाइन एटीन होता है। थ्री से भी डिवाइड हो सकता है, थ्री सिक्स एटीन होता है। फोर से नहीं हो सकता, फाइव से भी नहीं हो सकता, सिक्स से डिविजिबल है, सिक्स इंटू थ्री। उसके बाद क्या है, सेवन है, एट है, नाइन है, नाइन इंटू टू। उसके बाद और किसी से डिविजिबल नहीं है ये। तो क्या सिक्स prime factor है? नहीं, नाइन भी prime factor नहीं है। देखो टू और थ्री prime factor है। तो देख रहे हो ज़्यादा से ज़्यादा ये स्क्वायर रूट ऑफ एटीन तक ही जाएगा, है ना, चार तक ही जाओगे, उससे पहले आपको prime factor मिल पाएंगे। एक टू था, एक थ्री था। और अगर अठारह का प्राइम फैक्टराइजेशन करो करोगे भी तो देखो मिल जाएगा आपको टू इंटू टू, ठीक है, नहीं two into three into three, यानी कि टू का पावर वन इंटू थ्री का पावर टू, है ना। तो देखो सिर्फ टू और थ्री से ही इसका प्राइम फैक्टराइजेशन हो गया। तो किसी भी नंबर का prime factor अगर आपको निकालना हुआ ना, तो वो square root of that number तक में ही मिलेगा आपको, उसके बाद नहीं मिल पाएगा, ठीक है। ये आपको ऑलरेडी पता होगा, आपने सीव ऑफ एराटोस्थेनीस और भी बहुत सारी चीज़ें पढ़े होंगी कॉलेज में। तो इसीलिए मैं क्या बोल रहा हूँ कि आपको यहाँ पर पूरे नंबर तक जाने की ज़रूरत नहीं है। डिवाइड जैसे टू से स्टार्ट करोगे ना, टू के बाद थ्री आता है, फोर आता है, इतना आगे जाने की जरूरत नहीं है। आप स्क्वायर रूट ऑफ नम तक ही जाओगे तो बात बन जाएगी, ठीक है। यानी कि मैं बोल रहा हूँ इसका breaking condition I less than equal to square root of num तक ही जाना। इसको आप सिंप्लीफाई भी कर सकते हो, दोनों तरफ स्क्वायर लगा दो तो आई इंटू आई हो जाएगा, less than equal to num हो जाएगा। वो दोनों एक ही स्टेटमेंट है, बस सिंप्लीफाई करके मैंने लिख दिया I into I less than equal to m हो, या तो I less than equal to square root of num हो, बात एक ही है, ठीक है। बस बस मुद्दा क्या था, आपको समझाना क्या था कि भाई यहाँ पर Square root of num use करना। यहाँ तक क्लियर हो चुका है, ठीक है? तो इसी तरह हम सारे नंबर का पावर सम निकाल लेंगे और क्या, एक एक अलग से फंक्शन लिख लेंगे जो पावर सम मुझे निकाल के दे देगा। एक बार नाइन का निकाल लूँगा, ये ए था ना, ए था, फिर a plus one and so ten का, इलेवन का, बी तक जाऊँगा, सबका निकाल लूँगा, सबको ऐड करते चलूँगा सबके पॉइंट्स को, ठीक है, एज सिंपल एज दैट, ठीक है। अब एक एक छोटा सा ये बेस केस देख लो, अ, जैसे मान के चलते हैं, जैसे था ना a is equal to nine था ना, और बी कितना था, बारह था, ठीक है। तो पहले नाइन का देखते हैं क्या क्या आएगा। नाइन का थ्री का पावर टू, तो इसका पॉइंट्स कितना आएगा, जो पावर है इसका दो। उसके बाद टेन था ना, तो two into five, power one power one, one plus one two. Eleven है, देखो इलेवन का पावर वन है ना, है ना, इलेवन का पावर वन है, तो इसका सम आना चाहिए वन, ठीक है। और ट्वेल्व का तो आपको पता ही है, टू का पावर टू इंटू थ्री का पावर वन, तो सम कितना है पावर का, two plus two plus one three, power का सम है ये, ठीक है, ये टू है ये वन है ना, तो पावर का सम है ये, दैट इज थ्री. बट एक चीज़ यहाँ ध्यान दो ना कि हमारा जो फंक्शन है वो ग्यारह को देखते हैं कैसे निकालता है पॉइंट्स, ठीक है। ये जो हमने लिखा है यहाँ पर, अगर नम मेरा ग्यारह होता तो देखते हैं कितना ये निकाल के लाता है। नम अगर ग्यारह है तो पावर सम क्या है, ज़ीरो है, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। और ग्यारह का अगर स्क्वायर रूट निकालोगे तो अप्रॉक्सीमेटली थ्री आता है, है ना। तो थ्री तक ही चेक करेंगे, मतलब पहले I is equal to two देखेंगे, फिर I is equal to three तक ही चेक करेंगे, ठीक है। तो देखते हैं कि सब, सबसे पहले नम, नम मेरा ग्यारह है ना, कि क्या ग्यारह मॉड्यूलो टू, ग्यारह modulo two is equal to equal to zero है, नहीं, तो ये इधर ही ब्रेक कर जाएगा, ये इधर ही ब्रेक कर जाएगा ना, क्योंकि ग्यारह जो है वो दो से डिविजिबल ही नहीं है, तो अंदर जाएगा ही नहीं मेरा, ठीक है, कोई बात नहीं। I equal to three से ट्राई करते हैं, क्या ग्यारह modulo three equal to equal to zero है, नहीं, अभी भी डिविजिबल नहीं है, ठीक है, तो ये वाइल लूप के अंदर अभी भी नहीं जाएगा, और I is equal to four तक तो जाएगा ही नहीं, क्योंकि मैं स्क्वायर रूट ऑफ ग्यारह तक ही मैं फॉर लूप चलेगा मेरा, है ना, ठीक है। तो बाहर आऊँगा तो पावर सम मेरा जीरो रहेगा, क्योंकि एक बार यहाँ पर फॉर लूप में घुसा ही नहीं वो, ठीक है। तो वैसे केस में क्या करना है, हमें चेक कर लेना है कि अगर जो मेरा नंबर था, जो मेरा नंबर था वो वन तक नहीं पहुंचा, नॉट इक्वल टू वन, याद करो नंबर जब वन तक पहुंच जाता था तो ये वाइल लूप ब्रेक कर जाता था ना, है ना। नंबर जब वन पहुंच गया, मॉड्यूलो कुछ भी करोगे तो यहाँ पर जीरो आएगा ही नहीं कभी भी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर number not equal to one रह गया, जैसे ग्यारह था ना, नंबर मेरा ग्यारह था तो कभी डिवाइड ही नहीं हो पाया किसी से, तो ग्यारह का ग्यारह ही रह गया, वो वन तक पहुंच ही नहीं पाया डिवाइड हो हो के, है ना, तो ग्यारह ग्यारह ही रह गया, num not equal to one, है ना। तो इस केस में क्या करेंगे, बस पावर सम को एक बार बस बढ़ा देंगे, ठीक है? उसके बाद रिटर्न कर देंगे पावर सम। क्यों? क्योंकि 11 तो किसी से डिविजिबल नहीं है, तो 11 को कैसे लिखोगे? 11 का पावर वन ही तो लिखोगे, तो इसका पावर वन है बस, वही वन यहाँ पर मैंने एक बढ़ा के लिख दिया। ये एक सिंपल सा बेस केस है जिसके कोई भी फैक्टर नहीं है। क्यों? 11 भाई 11 खुद में एक prime factor है, प्राइम नंबर है सॉरी, तो उसका कोई फैक्टर ही नहीं है, है ना? उसका कोई फैक्टर नहीं है, रहा वन है, पावर वन है, ठीक है? तो कभी वो किसी से डिवाइड ही नहीं हो पाएगा, है ना? तो कभी वो डिवाइड नहीं हो पाएगा, तो जो नंबर है एज it is ग्यारह का ग्यारह ही रह जाएगा, है ना? ठीक है? तो उस केस में पावर सिर्फ प्लस वन करेंगे, एक ही पावर होगा उसका, है ना? जैसे ग्यारह का एक ही पावर है ये रहा, तो प्लस वन हो गया, ठीक है? सिंपल सा बेस केस था, बट इसका कोड देखा है तो बहुत ईजी है ना, आपको बस यही तो निकालना था, है ना, कि कितनी बार कोई नंबर डिवाइड हो रहा है किसी प्राइम नंबर से। और प्राइम नंबर टू से लेकर रूट ऑफ नम तक ही होता है, ये भी आपको पता होगा ऑलरेडी, ठीक है? तो जल्दी से कोड करते हैं, सेम स्टोरी को उतारेंगे, लाइन बाय लाइन लिखेंगे, सी प्लस प्लस में करूंगा और JAVA का कोड आपको दिखा भी दूंगा, ठीक है? तो चलो जल्दी से इसको कोड करते हैं। तो चलो इसका कोड करते हैं, सबसे पहले सी प्लस प्लस में करेंगे, ठीक है? तो मैंने आपको बोला था कि एक रिजल्ट नाम का वेरिएबल ले लेते हैं, is equal to zero. Start कहाँ से करेंगे? वाइल ए से स्टार्ट करेंगे, less than equal to B से स्टार्ट करेंगे, और सबका पावर निकाल, पावर का सम निकाल लेते हैं, पॉइंट्स निकाल लेते हैं। Result plus is equal to get points, है ना, हर एक नंबर का निकाल लेंगे, ए प्लस प्लस करेंगे, कब तक ए प्लस प्लस करेंगे? जब तक बी तक ना हो जाए, ए से बी तक सारे नंबर्स का पॉइंट्स निकालना है मुझे। लास्ट में रिटर्न रिजल्ट कर देंगे। यहाँ तक क्लियर है? अब आते हैं अपने फंक्शन पे, इंट गेट पॉइंट्स, यहाँ पर मैं नंबर को भेजूंगा, ठीक है, ये मेरा नंबर है। अब देखो काउंट इज इक्वल टू, या तो काउंट ना लिख के पॉइंट्स ले लो, points is equal to zero, ठीक है। अब देखो मुझे क्या करना है, चेक करना इस x का prime factors निकालना है, है ना। तो prime factor कहाँ से कहाँ तक हो सकता है? Prime factor टू से ही स्टार्ट होता है, ठीक है, और prime factor कहाँ तक जाएगा? I less than equal to square root of that x, जो भी आपका नंबर है वही तक आपको prime factor मिल सकता है, उसके बाद नहीं मिल पाएगा। या तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, आई इंटू आई दोनों तक स्क्वायर कर दोगे तो is less than equal to x, ठीक है, आई प्लस प्लस। यहाँ तक क्लियर है? ओके, तो अब देखते हैं अगर आई है, देखते हैं कितनी बार डिवाइड हो सकता है उससे, ठीक है। वाइल x जो है, है ना, x percentile i is equal to is equal to अगर ज़ीरो है, ठीक है, तो मुझे क्या करना है, सॉरी पॉइंट्स प्लस प्लस करना है, ठीक है, और x is equal to x by i करना है, है ना। और लास्ट में जब फॉर लूप से बाहर निकलोगे तो चेक कर लेना कि क्या x not equal to one है। अगर x is not equal to one है तो हमें काउंट को, सॉरी पॉइंट्स को एक बार, एक बार बस बढ़ा देना है। पता है x not equal to one कब हुआ होगा? जब वो प्राइम नंबर रहा होगा। फॉर एग्जाम्पल इलेवन, इलेवन किसी से डिविजिबल ही नहीं है, तो इलेवन का इलेवन ही रह गया होगा, कभी वो वन तक पहुंचा ही नहीं होगा डिवाइड होकर किसी भी नंबर से, ठीक है। तो लास्ट में रिटर्न पॉइंट्स कर देना है ना, लास्ट में पॉइंट्स रिटर्न कर दो जितने पॉइंट्स बने आपके इस नंबर से। और हाँ एक चीज़ यहाँ ध्यान दो, x को हम चेंज कर रहे हैं ना, और ये फॉर लूप में कंडीशन में ये x है तो ये चेंज ना हो रहा हो, इसलिए टेम्प में एक x स्टोर कर लेंगे और यहाँ पर उसको यूज़ कर लेंगे टेम्प। यहाँ तक क्लियर है? रन करके देखते हैं। We should be able to pass all the test cases. और अगर आप इसका ध्यान दो तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी भी आप इजीली निकाल सकते हो। पहले सबमिट करके देखते हैं, फिर आपको JAVA कोड दिखा देंगे। Let's see, indeed yes we have pass this all the test cases. Java code आपको मिल जाएगा मेरे GitHub Repo में, Techfest and Queue सर्च करोगे तो डायरेक्टली मिल जाएगा आपको। देखो ये सी प्लस प्लस का कोड है और ये JAVA का कोड है। मैंने स्पेस और टाइम कॉम्प्लेक्सिटी भी लिख देता हूँ हमेशा मैं, है ना। तो देखो ध्यान दो, JAVA का कोड भी बहुत सिंपल है। JAVA में एक चीज़ ध्यान देना, अगर आप यहाँ पर नोटिस करोगे तो यहाँ JAVA का जब मैं कोड लिखूँ तो यहाँ स्टेटिक डिफाइंड है, है ना। तो जो आप काउंट पॉइंट्स वाला जो काउंट सम या काउंट पॉइंट जो भी फंक्शन का नाम देना है, ठीक है, ध्यान रखना कि उसको भी आप स्टेटिक डिफाइन करो, ठीक है। और JAVA में I don't know why यहाँ पर लॉन्ग यूज़ किया, तो आप लॉन्ग ही यूज़ करना, बाकी पूरा का पूरा कोड सही है। देखो सेम है, फॉर लूप लगाया, यहाँ पर वाइल लूप लगाया, ठीक है, एंड सो ऑन, ठीक है। तो JAVA कोड भी क्लियर है। अब टाइम कॉम्प्लेक्सिटी देख लो, बहुत सिंपल है। यहाँ पर देखते हैं, ये जो वाइल लूप है कित कब तक चलेगा, इधर देख लो सी प्लस प्लस, ये जो वाइल लूप है कहाँ तक चलेगा, b minus a plus one times चलेगा, है ना। O of b minus a plus one time चलेगा। उसके अंदर मैं गेट पॉइंट्स कॉल कर रहा हूँ और गेट पॉइंट्स की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी देखो, O of square root of x है, जो भी मेरा नंबर है उसका स्क्वायर रूट, और अंदर मल्टीप्लाई देखो क्या हो रहा है, square root of times x multiply हो रहा है। ये देखो x को मैं डिवाइड करता चला जा रहा हूँ लगातार, है ना। तो डिवाइड करते चला जा रहे हो तो log of x to the base कितना से डिवाइड करते चला जा रहा हो, आई से डिवाइड करते चले जा रहा हो, तो लॉग ऑफ x मैंने लिखा है यहाँ पर, ठीक है। तो b minus a plus one multiplied by ये जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है, है ना, यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। तो कोई भी अगर आपको डाउट होता है, raise in the comment section, I try to help you out. See you guys in the next video, thank you.